आतंकी संगठनों को फंडिंग मामले में राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने गुरुवार को श्रीनगर समेत घाटी के अन्य स्थानों पर दबिश दी। एजेंसी घाटी समेत देश के कई हिस्सों में हिंसा फैलाने की आतंकी संगठनों जैश, लश्कर, हिजबुल, टीआरएफ की साजिशों के तहत टारगेट किलिंग की घटनाओं के बाद मुकदमा दर्ज कर लगातार छापामारी कर रही है। इस दौरान उत्तरी, दक्षिणी तथा मध्य कश्मीर से कई लोगों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। इससे पहले सोमवार को मानवाधिकार कार्यकर्ता तथा J and K coalition of civil society के समन्वयक खुर्रम परवेज को सोनावर स्थित आवास से इसी मामले में गिरफ्तार किया गया था। उसे NIA पूछताछ के लिए दिल्ली ले गई थी। खुर्रम के आवास के साथ ही अमीरा कदल में सोसाइटी के दफ्तर पर भी कार्यवाही की गई। इस दौरान डिजिटल सबूत, मोबाइल, लैपटॉप, किताबें तथा आपत्तिजनक दस्तावेज बरामद किए गए हैं। तथाकथित एनजीओ व ट्रस्ट की ओर से देश तथा विदेश से चैरिटी गतिविधियों के नाम पर दान लिए जाने तथा इस फंड का इस्तेमाल अलगाववादी व आतंकी गतिविधियों में करने के मामले में NIA ने 8 अक्टूबर 2020 को मुकदमा दर्ज किया था। मुकदमा दर्ज होने के बाद 28 अक्टूबर को एजेंसी ने 10 स्थानों पर छापेमारी की थी।